हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप जितने भी वैक्सीनेटर और सहायक मेरे मित्र हैं, इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखिएगा और एक एक चीज़ बारीकी से समझने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। देखिए, आप लोग वैक्सीनेटर बन चुके हैं, जो भी सहायक लोग हैं वो भी अपने आ, काम में जुटे हुए हैं, वैक्सीनेटर लोग हैं वो भी अपने काम में जुटे हुए होंगे, मतलब जुटे हुए हैं। तो आपकी आईडी अभी तक नहीं बनी हुई है, आप सबकी आईडी अभी तक नहीं बनी हुई है। आप लोग जानते हैं कि कोरोना वायरस के चलते पूरे भारत में लॉकडाउन चल रहा है, अभी कोई ऑफिस कोई मतलब जगह खुला नहीं है, आप सबको पता है। अभी सत्रह मई तक लॉकडाउन रहेगा। खैर मैं लॉकडाउन का न्यूज़ तो नहीं देने वाला हूँ, लेकिन मेरे जितने भी मित्र साथी जो वैक्सीनेटर हैं, जो भर के भर्ती हो चुके हैं पशु विभाग में, यूपी में, उत्तर प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ, तो उनका कार्ड जो है वो कैसे बनेगा, आईडी कार्ड कैसे बनेगा, बनेगा आपका आईडी कार्ड। देखिए मैं यहाँ पे सब कुछ लिख के रखा हूँ, मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट। देखिए वो क्या है कि आपका जो आधार कार्ड है, जो आपका आधार कार्ड, सरकारी आधार कार्ड, ऐसे फर्जी वर्जी नहीं, जो आपका आधार कार्ड है उसमें जो नाम है, जैसे टाइटल में और नाम में अलग अलग होते हैं, कुमार कुशवाहा या मतलब कुछ भी जो भी आपका टाइटल हो, ठीक है, उसके हिसाब से जो रियल नाम है जो आपके आधार कार्ड में, अगर आपके आधार कार्ड में मिस्टेक है तो उसको आप सही करा लीजिएगा। मैं तो आपको यही राय दूंगा कि आप अपना आधार कार्ड पहले सही करा लीजिएगा, क्योंकि यार अगर आईडी आपका गलत बन जाएगी तो फिर उसमें दिक्कत आएगी, क्योंकि वो सारा कुछ इंटरनेट से होने वाला है, ठीक है। वो कंप्यूटर के द्वारा होगा और एक ऐप के द्वारा होगा या फिर मोबाइल फ़ोन के जो ऐप होते हैं उसके द्वारा होगा, ठीक है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आधार में आपका कोई मिस्टेक है तो आप आधार को पहले सही करा लीजिएगा, उसके बाद से आईडी के लिए जाइएगा। और यदि आपका आधार सही है तो आपका आधार कार्ड और आपका बैंक अकाउंट, ये दोनों जो जो चीज़ें हैं, बैंक अकाउंट में भी नाम और नंबर जो भी होता है वो उसको आप सही करा लीजिएगा, ठीक है। आधार और बैंक अकाउंट, ठीक है, और ग्राम प्रधान का जो प्रमाणित आपने दिया था, यदि दिया तो ठीक है, नहीं दिया था तो फिर आपको देना पड़े पड़ सकता है, मतलब कुछ जगहों पे। और यही चीज़ लगेगा बस। और ये दोनों में नाम और चीज़ ये सही होना चाहिए। और आप रह गई बात कि आप जाएंगे कहाँ और ये कैसे होगा, ठीक है। तो पशु विभाग के जो भी कर्मचारी लोग हैं, डॉक्टर लोग हैं, जहाँ से आपकी भर्ती हुई है, जहाँ से आपकी नियुक्ति हुई है, तो ये उनके द्वारा ही होगा, ठीक है, उनके द्वारा ही होगा। और वहाँ पे जा कर के ये जो मैं डॉक्यूमेंट आपको बताया हूँ, ला करके आप उनके पास जमा कीजिएगा। और जमा करेंगे तो ये कुछ दिनों के बाद, मतलब कुछ हफ्ते या फिर कुछ दिनों के बाद, शायद महीना भी लग सकता है। अभी तो जैसे लॉकडाउन चल रहा है तो मेरे हिसाब से शायद काफ़ी टाइम लग सकता है, क्योंकि अभी तो बीमारी इतनी फैल रही है, क्या करें यार, बहुत दुख मन हो जाता है सुन के ये न्यूज़। आपको दुख कैसे लगता है यार, आप कैसे समझते हैं? मेरे को तो सही कह रहा हूँ भाइयों, मेरे मित्रों, आप तो मेरे मित्र हैं, आप सबको मैं दिल से चाहता हूँ, लेकिन ये बीमारी जितनी संख्या बढ़ रही है ना, उतनी ज़्यादा यार दिल में बहुत तकलीफ होती है। सोचते हैं यार देश का क्या होगा यार, हमारा क्या होगा, इस देश का क्या होगा, हम सबका क्या होगा।
खैर, ज़्यादा इमोशनल ना होते हुए मैं आपको बता दूं कि आप सबकी आईडी बन जाएगी, बहुत जल्द बन जाएगी। लेकिन ये जितना जल्दी ये लॉकडाउन खुल जाए ना, बीमारी ये ठीक हो जाए ना, तो फिर बन जाएगी यार, सबकी बन जाएगी, इसमें कोई सोचने वाली बात नहीं है। तो जो मैं डॉक्यूमेंट बताया हूँ आप ला करके जमा कीजिएगा और जमा करके उसके कुछ दिन वेट कीजिएगा। जैसे आपने फार्म भर दिया था, आपका ज्वाइनिंग नहीं हो रहा था तो आपने कुछ दिन वेट किया, ठीक वैसे ही आप कुछ दिन वेट कीजिएगा, आपका जो है ये बन जाएगा कार्ड, आईडी कार्ड, ठीक है। तो अगर और कोई अपडेट आता है तो मैं आपको बताऊंगा। मेरे मित्र हैं जो सीनियर हैं, मैं उनसे बात करूंगा। अगर कुछ बताते हैं नई चीज़ तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर अभी तक आपने नहीं किया है। दोस्त, आप मेरी वीडियो देखते हैं लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं, क्या लगता है आप कर देना। अगर सब्सक्राइब करके रखेंगे तो कोई भी अपडेट आएगा तो नोटिफिकेशन आपके पास जाएगी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि सब कुछ समझ गए होंगे। अगर मेरी बात से सहमत हैं तो एक वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हाँ, और एक चीज़ मैं आपको रियल बता देता हूँ। देखिए, कोई भी इंसान का आ, कमेंट आप करते हैं, मतलब काफ़ी लोग कमेंट करते हैं, इसमें एक लड़का है, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा यार, मैं उसको कितनी बार बता चुका हूँ कि यार गलत कमेंट, गंदे कमेंट इसमें नहीं करते हैं, वो शोभा नहीं देता है। हमको पढ़ते हुए भी, आपको लिखते हुए भी शर्म आती होगी कि यार क्या मैं कमेंट लिख रहा हूँ, ठीक है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ अगर कोई गलती हुई है मुझसे तो आप माफ़ कीजिएगा, क्योंकि आ, मैं जानता हूँ कि इंसान हूँ तो कुछ न कुछ गलती तो हो ही सकती है। अगर मैंने कुछ गलती किया हो तो माफ़ कीजिएगा, और ऐसे अशब्द कमेंट आप ना लिखें तो बेहतर है कि ये आपके लिए भी और मेरे लिए भी, ठीक है। क्योंकि ये सोशल मीडिया और सोशल मीडिया पे आप जानते हैं कि बहुत कुछ हो सकता है अगर इंसान चाहे दे तो। लेकिन मैं ऐसा कुछ करने वाला नहीं हूँ, क्योंकि जो भी मेरे मित्र हैं सब मेरे मित्र ही हैं, और मैं किसी को नहीं, मैं सबको दिल से धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आज आपके वजह से मेरा इतना हज़ारों का परिवार हो चुका है। बहुत खुशी होती है जब अपने आप को इस वीडियो में देखता हूँ तो। और मैं चाहता हूँ कि मैं रियल बताऊँ, कि जो भी बताऊँ बिल्कुल रियल बताऊँ। चलिए दोस्तों, बस छोटी सी इन्फॉर्मेशन था, मैंने सोचा आप लोग भाइयों को बता दूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं और कहाँ पे है, आपका सेलेक्ट हुआ है या नहीं हुआ है। चलिए दोस्तों, थैंक यू.